जय हिंद, वंदे मातरम। कैसे हैं आप सभी लोग? नमस्कार, जय माता दी। कुणाल, कैसे हैं आप? एक बार आप सभी लोग जुड़ जाएं। सबसे पहले तो मैं क्षमा चाहूँगी कि आज पहले मैंने 9 बजे का समय दिया था, लेकिन किसी कारण से मैं नहीं आ पाई। फिर मैंने 10 बजे का समय दिया था तो मैं थोड़ा सा पहले आ गई हूँ। लेकिन आप सभी लोगों से मैं प्रार्थना करती हूँ, आप सभी इसको शेयर करेंगे तो हमारे तमाम हिंदू लोग जुड़ सकेंगे। और मुद्दा बहुत गंभीर है, इसीलिए मैं कल ही लाइव आई थी और मुझे तुरंत आज लाइव आना पड़ा, तो इसका मतलब कोई बहुत ज़्यादा इमरजेंसी होगी। बात कर लेते हैं। कहते हैं काशी की कला जाती और मथुरा मस्जिद हो जाती, अगर शिवाजी ना होते तो सबकी सुन्नत हो जाती। तो इन शब्दों से मैं शुरुआत करूंगी। आज का हमारा विषय है हरियाणा में राजपूत और जाट समाज के बीच जहर घोलने वाले कुछ लोगों के विषय में मैं बात करने आई हूँ। और उस मुद्दे पे बात करना बहुत आवश्यक था। दोबारा आना पड़ा मेरे को। मैं कल ही लाइव आई थी, लेकिन कल से कुछ लगातार युवा फ़ोन कॉल्स के माध्यम से बार बार कह रहे कि साध्वी जी आप वापस आइए लाइव, और हमें बहुत ज़रूरी बात करनी है। तो सबसे पहले तो मैं जवाब दे दूं, जो राजपूत और जाट समाज के बीच में जहर घोलने का जो युवा काम करते हैं ना, ये शब्द तो कम होंगे कि आप लोगों को शर्म करनी चाहिए, इंसानियत बरतनी चाहिए, या आपकी समझ कहाँ चली गई है, जाट राजपूत अलग नहीं है, ये सब बातें तो बहुत पीछे चली गई हैं। मैं बिल्कुल सीधे और स्पष्ट शब्दों में एक बात कहूँगी कि देव लुहान ने इस बात को शुरू किया था।
आपने माता पद्मावती को लेकर कहा कि हम नहीं कहते कि पद्मावती जैसी बने। देव लुहान, पद्मनी बनना सबके बस की बात नहीं है। पद्मनी चरित्र का नाम है, पद्मनी इतिहास का नाम है, पद्मनी समर्पण का नाम है, पद्मनी त्याग का नाम है। ऐसी सती के अपने आप को छूने नहीं दिया, वो अपने आप को चाकू मारकर भी आत्महत्या कर सकती थी, लेकिन उन्होंने अपने शरीर को जलाया। उसके पीछे क्या कारण था पता है आपको? कि मेरे मरे हुए शरीर को भी वो मुगल छू ना सके, इसलिए उन्होंने खुद को जला दिया, वो पद्मनी। तो देव लुहान, आपने शुरुआत तो कर दी, फिर शुरुआत करके आपने माफी मांग ली, या आप क्या कहना चाहते थे, क्या कहा गया, व्हाटएवर। मैंने भी आपको बोला कि आपके किसान के मुद्दे पे मैं आपको समर्थन करती हूँ, अच्छी बात है, लेकिन आप किसी के इतिहास को या किसी के जमीर को मत ठेस पहुंचाओ, ये गलत बात है। और जो अच्छी बात है आपकी, उसमें आपने कोई ऐसा शब्द नहीं बोला बाद में, ठीक है, मैं आपकी बात को फिनिश करती हूँ। दूसरा, मैं आती हूँ हमारे भाई ओकन्द्र राणा पे। ओकन्द्र राणा ने बहुत अपशब्दों का इस्तेमाल किया। उन शब्दों के लिए जितनी आपको अगर ये कहे, आपने आपकी जो समाज में राजपूत समाज को नीचा देखना पड़ा, राजपूत समाज को शर्मनाक अपने आप को महसूस करना पड़ा, क्योंकि आपने खिलाड़ियों के विषय में जो वर्ड यूज किए वो बहुत शर्मनाक है। मेडल कभी ऐसे नहीं मिलते। मेडल हमारे नेशनल कबड्डी चैंपियन अजय ठाकुर भी लेके आए, और नेशनल और इंटरनेशनल मतलब खिलाड़ियों की कोई जात पर्टिकुलर कोई ऐसा नहीं होता, खिलाड़ी सबके होते हैं। और आपने समाज की बेटियों के बारे में कहा, ये बहुत निंदनीय है, बहुत गलत है। उसके बाद आप दोबारा फिर लाइव आए, फिर आपने मरने मारने की बात की, और बहुत शर्मनाक है। उसके बाद राजपूतों की लड़कियों को बहुत सारे लोगों ने गाली दी, राजपूतों की लड़कियां क्यों गाली खाएं भाई। दूसरा, आप लोगों के महायुद्ध के बीच में फिर अब मैं बात करूंगी, चलो बात खत्म होगी, आपका जो भी मैटर था सॉर्ट हुआ नहीं हुआ, समाज के लोगों को चाहिए था कि आपको डांटना और समझाना, खैर बात खत्म हो गई। फिर हमारे बीच में आगे बॉबी कटारिया, फिर बॉबी कटारिया ने कसर पूरी की, मतलब आप दोनों के बीच में महासंग्राम होना शुरू हो गया। उसने कहा कि मैं 100 क्विंटल का, 100 किलो का हूँ, आपके सर पे हाथ रख दूंगा तो आप दब जाएंगे, आपकी राजकुमारियाँ मेडल, मैं वो वर्ड यूज़ नहीं करना चाहती, लाखों लोग आप मुझे देख रहे हैं, पर इसको शेयर करना प्लीज़, ताकि सब लोग तुरंत जुड़ पाएँ। तो फिर बॉबी कटारिया ने कहा कि राजकुमारियाँ क्या मेडल लेकर घूमती हैं, अभी तक निकले नहीं क्या मेडल वहाँ से। तो वो चीज़ें भी बहुत गलत हैं, बहुत निंदनीय है, बहुत बुरी बात है। फिर हमारे समाज के महिंदर, जोनी उमेद और दीपेंद्र डबास जी आए। मुझे उनकी बात बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगी और उन्होंने बात को एक निर्णय तक पहुंचा दिया। एक बहुत अच्छा संदेश उन बच्चों ने दिया कि साधुवाद है मेरा उनको कि ओकेंद्र राणा के जो तू कर रहा है ना वो बहुत गलत है। उसके बीच में खैर कोई बात नहीं, थोड़ा सा मन शांति हुई। तुरंत बाद में हमारे संदीप तंवर जी आज के युवा हैं फरल गांव से, आपने बहुत अच्छी बात कही कि देव लुहान इस तरह की बातें, इतिहास तू जानता ही नहीं हमारा इतिहास, तो आपको ऐसी बात करनी नहीं चाहिए थी। और मैं ऐसा ही संदीप जी दोबारा आपको कहना चाहूंगी कि आप लोगों से समाज है और आप समाज को इसी तरह दिशा दें और उत्साह दें। फिर उसके बाद हमारे टीएसपी राणा अंबाला से आए, उन्होंने बहन शब्द के अलावा कोई गलत शब्द का उपयोग नहीं किया। उन्होंने जो जो बातें कही उन बातों का मतलब था। लेकिन मैं एक और बात तुरंत आपको बता देना चाहती हूं कि संगीता दहिया, मैं आपके लिए लाइव आई हूं आज। आप क्या क्या जानती है हमारे इतिहास के बारे में? ठीक है, ओकेंद्र ने गलत कहा, आप ओकेंद्र को गलत कहें। आपने क्या कहा, कायर पद्मावती को? पद्मावती कायर नहीं थी, उन्होंने अपने आप को बचाने के लिए बलिदान दिया और 16,000 रानियों ने उनके साथ बलिदान दिया। उसमें सारी राजपूत नहीं थी, बहुत स्त्रियां थी। दूसरा मैडम, मैं आपको एक बात बता दूं, राजपूत वो लोग होते हैं, मैं गुणगान नहीं गा रही जाति का, क्योंकि सब जानते हैं जाट, 95% जाटों ने समर्थन दिया है मुझे जीवन में और सपोर्ट किया है। और आज भी मैं जाटों की वकालत नहीं कर रही, बल्कि मेरे तो पूरे सर्कल में जाट रहते हैं। आप क्या कह रही थी कि हम बदमाश हैं, फिर आप क्या कह रही थी 302 307, और फिर आप क्या कह रही थी कि मतलब रांगड़। आपको शर्म आनी चाहिए इस तरह के शब्दों का उपयोग करते हुए। आप समाज सेवी हैं, किसानों की बात करती हैं आप, आप समाज की बात करती हैं। मैडम, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, हमारे समाज में ऐसे लोग भी हैं और आपके समाज और हमारा समाज नहीं मैं मानती, मैं साधु हूँ, मेरा पूरा ये धरती पे सारा समाज ही मेरा समाज है। मैं आपको बता दूं, कुछ लोग तो एहसान भूल जाते हैं कि अगर चोट भी लग जाए तो राजपूत उठाकर ले जाते हैं गाड़ी में और उनका ट्रीटमेंट करवाते हैं। और मैडम, कुछ लोगों को मैं ऐसे को भी जानती हूँ कि बदमाशी लेह लद्दाख में जाकर दो घूंट दारू की पिला के निकाल देते हैं लोग। कुछ उन लोगों को भी मैं जानती हूँ। और किसका कितना अच्छा चरित्र है, मैं पर्टिकुलर टिप्पणी नहीं कर रही हूँ किसी के नाम पे, वो भी मैं जानती हूँ। दूसरा, आप पद्मनी को लेके, पर्टिकुलर एक राजपूत समाज को लेके टीका टिप्पणी करना आपने बहुत गलत किया। बहुत भयंकर रूप से जो आपने धमकियां दी है ना मैडम, ये बहुत गलत तरीके से दी, क्योंकि पर्टिकुलर सब सबको जानते हैं। हरियाणा छोटा सा तो है, कौन किसके विषय में क्या नहीं जानता। दूसरी बात, अगर हम खंगालने लग जाएं, इतनी चीजें सामने आ जाएंगी कि समेटना मुश्किल हो जाता है। इसलिए ज्यादा चौधरी नहीं बनना चाहिए आदमी को, सोच के बोलना चाहिए। ये तो थी वो बातें। अब मैं करूंगी राजस्थान से, मुझे सुबह से बहुत सारे फोन आ रहे हैं कि साध्वी, एक बार आप सभी लोग प्लीज निवेदन करती हूँ कि इसको शेयर कर दें कि राजस्थान से मुझे कॉल आ रहे हैं कि आपने कल कहा कुछ एक बातें कालवी साहब की तारीफ क्यों की, क्यों राजपूत समाज में नहीं आते कालवी साहब, या मैं राजपूत समाज में नहीं आती, या कालवी साहब की तारीफ कर दी गुनाह कर दिया, मिर्ची लग गई आप लोगों को। और दूसरी बात ध्यान से सुनना आप लोग मेरी, जो आज कंटिन्यू फोन कर करके धमकियां दे रहे हैं, लगातार हजारों फोन आ चुके हैं, पूरे नंबर ट्रेसिंग पे हमने लगवाए हैं। और जिन लोगों ने फेसबुक और सोशल मीडिया पे आश्रम के कुछ नंबर डालकर उनका दुरुपयोग किया है और इस तरह के वर्ड यूज किए हैं, वो नंबर डालकर हमारा किस नंबर पर कॉल करें, ये करें, वो करें, तो इन चीज़ों पर, वाहियात चीज़ों पर ध्यान ना दें, क्योंकि मैं आज के उस कानून के बीच में मैं रहती हूँ जहाँ पूरी तरह से मुझे विश्वास है कि कॉल हमारी ट्रेसिंग पे होती है, तो इसलिए मुझे ज़्यादा फिक्र करने की आवश्यकता नहीं है। अब मैं जवाब दे देना चाहती हूँ उन मुल्लों को जो मुझे कल से लगातार वाहियात बोलने के साथ साथ एक वो वर्डिंग यूज़ कर रहे हैं जिसका कोई शायद नॉर्मल आदमी तो सुन ही नहीं सकता, सोच ही नहीं सकता।
अगर इतने महान बनने की कोशिश कर रहे हो ना, तो राम मंदिर बनवा दो ना। सहयोग करना चाहिए मुसलमानों को राम मंदिर बनाने में, अगर देश के इतने हितैषी हो। इसी देश में रहते हो, यहीं खाते हो और यहीं बकवास करते हो। आप लोग केवल फोन करके, सोशल मीडिया का दुरुपयोग करके, उल्टा सीधा बोलकर बकवास करने के अलावा कुछ नहीं कर सकते। और मैं एक और बात कहती हूँ कि जिनके पेट भर जाते हैं ना, वो देश बेचने लग जाते हैं, और जिनके पेट खाली हैं वो झंडा ही बेचते रहते हैं। डरते और बकवास वो लोग करते हैं जिनकी वाकई ही कोई औकात, वैल्यू नहीं होती। मैं फेसबुक पे इसलिए बहुत कम लाइव आती हूँ, बहुत कम लाइव आती हूँ आजकल, क्योंकि आजकल मैं देखती हूँ कि कोई अगर बाथरूम की और भी जा रहा है तो लोग लाइव होने की कोशिश करते हैं। ऐसे ऐसे लोग लाइव आते हैं, गाली गलौज करते हैं लाइव आकर, मुंह पर पट्टी बांध कर लोग लाइव आते हैं। मतलब सुधरने का नाम नहीं लेना। अब ये जितने तमाम लोग, हजारों कॉल्स मुझे कल से विरोधियों की, मुल्लों की आ चुकी है। आप लोग ये मत समझना कि हम कॉल करके जिस तरह से धमकी दे रहे हैं, और कहीं यादव और कहीं लोगों का रिकॉर्ड भी मैंने निकाला कि उन लोगों ने जिस तरह से नंबर डालकर और स्टेटस डालकर बोला किस नंबर पे कॉल करो, व्हाटएवर, जिन शब्दों का मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहती। मैं आपके जवाब दे दूं, 1300 लोग जुड़े हैं और आप इस बात को शेयर करोगे तो शायद अमन शांति जल्दी हो जाए हरियाणा में, क्योंकि यहाँ तो जाट और राजपूत समाज के बीच में एक महायुद्ध छेड़ दिया है लोगों ने, और ऐसे लोग इसके बीच में आ रहे हैं कि जिन लोगों को अगर सोचा समझा जाए ना तो बहुत बहुत समय लग जाएगा सोचने में। बुजुर्ग खिलाड़ी सम्माननीय होते हैं और इतिहास के बारे में कभी किसी के भी, चाहे वो किसी का भी इतिहास हो, उसके साथ छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। ऐसी टिक्का टिप्पणी नहीं करनी चाहिए जिससे कि बहुत गलत बातें पैदा हो जाएं। आपने क्या कहा कि हमारे लोग शांत नहीं बैठेंगे मैडम। शांत तो हमारे खून में भी नहीं है लोग, लेकिन जाट बहुत समझदार हैं। उन्होंने किसी ने भी आज तक मुझे ये नहीं कहा कि साध्वी जी इस विषय में ऐसे, बल्कि यही कहा साध्वी जी आप आइए और बात करिए।
शांति की बात करिए, अमन की बात करिए। लेकिन मैं एक शब्द आपको और बता देना चाहती हूँ। इस तरह के जब बॉबी कटारिया का मामला हुआ था ना, मैंने सबसे पहले लाइव आकर ये कहा था कि बॉबी तुमने जो गलत किया वो गलत है, लेकिन अब मैं तुम्हारी सपोर्ट करती हूँ कि तुम्हारे साथ कुछ भी जुर्म हुआ, कुछ भी गलत हुआ तो हम सब लोग हिंदू आपके साथ हैं। लेकिन हिंदू होने के नाते, ना कि कोई और मकसद था हम लोगों का। लेकिन कुछ लोग इस चीज़ को गलत लें, वाहियात लें, तो शायद हम लोग उसका कुछ कर नहीं सकते। हर किसी की अपनी मानसिकता है, अपने विचार हैं, वो खुले रख सकता है, कोई बाउंड नहीं है इस देश में। पर किसी को इतनी आज़ादी भी नहीं है कि कोई किसी की गरिमामय इतिहास को ठेस पहुंचाए। और हमारा इतिहास बहुत पूजनीय है, उसको बनाने के लिए टीएसपी सागर ने आज जो बात कही कि आप राजस्थान या देश के किसी भी इतिहास से अगर आप राजस्थान को हटा दोगे ना तो भारत में कुछ नहीं बचता। और राजस्थान में अगर पद्मनी, महाराणा प्रताप, पृथ्वीराज चौहान, इन लोगों का अगर स्टोरी से नाम हटा दोगे तो राजस्थान में कुछ नहीं बचता। और उसमें से फिर जो बलिदान की धरती है, लाल धरती है, वो क्षत्रियों ने खून देकर बनाई है, अगर वो हटा दोगे ना तो हिंदुस्तान में कुछ नहीं बचता। ये सच्चाई है, आप सब जानते हैं। लेकिन हम लोगों को जाति बाती में मत बांटो आप लोग। मैडम, जाति पाति में मत बांटिए और चैलेंज नहीं करते किसी को भी कभी भी, क्योंकि इस धरा पर रहने वाला कमजोर से कमजोर व्यक्ति भी, जिसकी रगों में खून दौड़ रहा है, वो मरता मरता भी प्रयास करता है। मैं बड़ी सौभाग्यशाली हूँ कि आप लोगों का मुझे इतना स्नेह और प्रेम मिलता है। आज कितनी खुशी की बात है कि आप 1500 लोग इस समय देख रहे हैं और समझ रहे हैं उस बात को, तो ये गर्व की बात है हमारे लिए। पर इसका मतलब ये नहीं कि उसका मिसयूज हो। मैं आप सभी लोगों से एक निवेदन और करना चाहती हूँ, उस नंबर का जो भी लोग दुरुपयोग करते हैं, गलत तरीके से कॉल, मैसेज या व्हाट्सएप करते हैं, और तकरीबन जो मुसलमान अरब कंट्री से देश में रहकर नेट के माध्यम से जो कॉल करते हैं, वो टाइम रहते सुधर जाएं। ऐसा ना हो कि मैं नहीं चाहती कि गलत मुकदमे कहीं भी किसी पे दर्ज हों। ये धमकी नहीं है, ये आप लोगों को संदेश है जो इस तरह की घटिया हरकत करते हैं। क्योंकि कुछ लोग घटिया हरकत इसलिए करते हैं कि उनके मजहब में सिस्टर, बहन जैसा पवित्र रिश्ता नहीं होता, उनके यहाँ बीवी पैदा होती है।
इसलिए सुमित राजपूत जी जय माता जी की। संजय सिंह राणा, इतिहास बनाने के लिए सिर कटवाने पड़ते हैं, बिल्कुल सही कहा। हम लोगों ने अपने धर्म और इतिहास को बचाने के लिए अगर 100 सर कटवाए हैं तो 1000 काटे भी हैं। ये इतिहास गवाह है हम लोगों का, हमें बताने की आवश्यकता नहीं है, ये बिल्कुल सत्यता है जी। हुकुम महावीर जी जय माता जी की। और मुझे आप लोगों पे विश्वास है, मेरे को अपने हिंदुओं पे इतना विश्वास है कि ना मैं कल कमज़ोर थी ना आप लोगों के होते हुए आज कमज़ोर हूँ। बस आप लोगों को इतना कहना चाहती हूँ कि ये फेसबुक के माध्यम से ये मुल्ले मौलवी अपनी आवाज़ इतनी बुलंद कर देते हैं, क्या आप लोग नहीं कर सकते हमारी आवाज़ बुलंद? क्या आप लोग अपनी एकता नहीं जुटा सकते? क्या आप इनको संदेश नहीं पहुंचा सकते? ये एक शब्द निकालते हैं, क्या आपका खून ठंडा हो गया? आप जवाब नहीं दे सकते? हम सब हिंदू हैं, हमें जाट, राजपूत या वाल्मीकि, हरिजन, पंडित, इन सब में मत बांटिए, ईगो मत पैदा करिए। ये इस्लाम का एक बहुत बड़ा टारगेट है कि हम लोगों को जाति पाति में बांटना। वो भी बहुत अच्छा काम करता है, बहुत बढ़िया काम करता है। मैं उससे बात करती हूँ, मेरी बात होती है उससे, और साथ साथ में मैं उसको एक बात हमेशा कहती हूँ कि आप अपने विषय में सोचिए, अच्छा काम करिए, लेकिन आप हिंदुत्व को सपोर्ट करिए। कुछ बातें बस मुझे यहाँ के दुख होता है जब आप इस्लाम का पक्ष लेते हैं। आप बहुत अच्छा इंसानियत के नाते काम कर रहे हैं, लेकिन कम से कम आप हिंदू की बात करिएगा बस। कुंवर शेखावत राणा जी, आप हिंदू तो इतना भी नहीं करते। कई बार मैं देखती हूँ कि आईडी पे वाहियात लोग इस तरह की लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं कि आप भाइयों का फ़र्ज़ बनता है कि उनको जवाब देना। हमारे राष्ट्र और धर्म के किस दिशा में जा रहा है, शायद सोचने का बहुत गहरा विषय है। और कभी कभी तो इस सब चीज़ को लेकर चिंता होती है, क्या अब माओ ने भगत सिंह को पैदा करना बंद कर दिया? क्या सुखदेव राजगुरु को पैदा करना बंद कर दिया? क्या हमारे महाराणा प्रताप, पृथ्वीराज चौहान आने बंद हो गए हैं? मैंने कल भी एक बात कही थी कि गांधी वो लोग बनते हैं जिनकी भगत सिंह बनने की औकात नहीं होती। तो हम लोग भगत सिंह के फैन हैं, गांधी के नहीं। लोग जो गोडसे को आतंकवादी कहते हैं, गोडसे को उग्रवादी कहते हैं, हत्यारा कहते हैं, वो औरंगजेब, हुमायूं या मतलब उन लोगों को अपना बाप मानते हैं क्या?
और रही बात, आज हरीश छिकारा का मैंने लाइव देखा, उन्होंने बहुत बारीकी से जो स्टोरी भाई आप निकाल कर लेके आए हरीश जी, आपको भी मैं शुभकामनाएं देती हूँ। और आपने बड़ी अमन शांति की बात की। ये मोहम्मद बोल रहा है, कोई मुल्ला बीच में गाली दे रहा है, मुझे भी आती है, पर ये लाखों लोग जब इस समय मुझे फॉलो कर रहे हैं, हम गरिमामय परिवार से, इतिहास से आते हैं, तुम्हारी औकात नहीं है। दूसरा, भगवान तो हमें एक जैसा इंसान पैदा करता है, मुसलमानी तो उसकी बाद में होती है, यानी खतना। और दूसरी बात, अगर ऐसा कुछ होता तो ईश्वर भी ना खतना करके पैदा करता, इसलिए हम सब लोगों को पहले हिंदू ही पैदा किया। चौधरी विष्णु हुड्डा जी, जय माता दी। गांधी के नोटों पर फोटो भगत सिंह की हो, वो दिन बहुत जल्दी आएगा, हम सब लोग मिलकर प्रयास करेंगे। Sukhvinder ji, don't worry, thank you, thank you so much. देखिए, जो लोग अकबर को महान बताते हैं ना, वो कहीं सेकुलर और उनके खून का डीएनए टेस्ट करवाना चाहिए। और जो लोग हिंदू होकर भी कई बार ऐसे प्रयास करते हैं तो उन पे भी कभी कभी संदेह हो जाता है मुझे, तब मैं बोलना नहीं चाहती। और दूसरी बात, हिंदू तो हमारे जो योद्धा थे महान तो वो थे और हैं और रहेंगे, बाकी कोई महान कैसे हो सकता है। विजय सिंह जी, इनकी औकात नहीं है विजय सिंह जी, ऐसे भौंक कर चले जाते हैं। और वैसे भी जो आज का दिन है, आज हमारे चेहरे पर जो उदासी है, मैं आज के दिन इमरजेंसी लगी थी आज तक पर मैं जब देख रही थी तो मेरी भी आंखों में आंसू आ गए और मैंने भी महसूस किया कि इमरजेंसी के दौरान क्या हालत देश की हुई थी। हम लोग तो पैदा नहीं हुए थे, हम लोग तो धरती पर आए मान लें 30 साल हुए होंगे, तो 30-31 साल के हम लोग हो चुके हैं। लेकिन पिछले 15 से 20 साल से मैं आप लोगों के बीच में हूँ। 98 में हमने देवाजी धाम को शुरू किया था और 2000 में इसको शुरू किया था संस्थान को। तब से लेके आज तक देवा इंडिया फाउंडेशन के माध्यम से लोगों के बीच में सेवाएं करते रहे हैं और करते रहेंगे जब तक जान रहेगी शरीर में। और दूसरी बात खुले शब्दों में मैं कहकर जाना चाहती हूँ, कि मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता सोशल मीडिया पर गलत अफवाहें उड़ाने से, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता अश्लील SMS करने से, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कुछ मुल्ले मौलवियों की गाली देने से। ये शेरनी सरेआम यहाँ देवाजी धाम में रहती है। पूरे देश में हिंदू समाज के लिए ये आवाज़ इसी तरह बुलंद होती रहेगी जब तक हमारे शरीर में जान है, क्योंकि हमने छतरानी का दूध पिया है, ऐरा गहरा का नहीं। इसलिए जो भी लोग आवाज़ निकालने से पहले, वाहियात बोलने से पहले, इतिहास का मजाक उड़ाने से पहले 15, 20, 50 बार अपने बारे में ज़रूर सोच लें और फिर बोलना शुरू करें, क्योंकि कुछ लोगों को तो बोलना ही नहीं आता और वो बिना मतलब आकर बैठ जाते हैं कैमरे के सामने। क्या करें उन लोगों का। खैर, राजू सिंह जी जय हिंद, एडवोकेट रोहित जी, और मैं आज तमाम आप लोगों को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूँगी कि आप लोग तमाम लोग जुड़े। मैं इतना लेट आई, पर आप एक बार इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें, क्योंकि ये माता पद्मनी के सम्मान की बात है। ये महाराणा प्रताप के उस गर्वान्वित होने वाले इतिहास की बात है। ये उन लोगों ने जो बलिदान दिया, सर कटवाए, उनकी बात है। किसी चंद लोगों के बोलने से इतिहास खत्म नहीं हो सकता। लेकिन मैं अंत में प्रार्थना करती हूँ कि हरियाणा में अमन शांति बनाए रखें। जाट राजपूतों से अलग नहीं है और राजपूत और जाट समाज एक मार्शल कौम है, आपस में इनको मत लड़ाएं। और ये जो लड़वाने वाले लोग हैं ना, ये बहुत ओछे, छोटे, तुच्छ मानसिकता के लोग हैं। इन पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। मैं बाद में भी महेंद्र जोनी जी और उमेद जी, दीपेंद्र डबास जी, TSP जी, संदीप तंवर जी और हरीश छिकारा जी, बॉबी कटारिया जी और मैडम हमारी बहन वो दहिया, आपसे उम्मीद नहीं थी, आप समाज सेवी तो बनते हैं, लेकिन शब्दों का चयन आपका बिल्कुल अच्छा नहीं था। गुंडागर्दी और ये रांगड़ शब्द का इस्तेमाल जो आपने किया है, खाली आप ही एडवोकेट नहीं है इस देश में, और भी जिंदा हैं लोग। तो आप सभी लोगों का मैं धन्यवाद करना चाहूँगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और उसके साथ साथ अमन शांति की बात करें। कहते हैं कितने झूले फांसी के फंदे पर कितनों ने गोली खाई होगी, क्यों झूठ बोलते हो साहब के चरखे चलाने से आज़ादी आई होगी।
आप समझ गए होंगे कि आज़ादी चरखे चलाने से नहीं, गोलियां खाने से आती है। इसलिए बहुत सारे बलिदान देकर गए हैं हमारे योद्धा भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु। उन लोगों को फॉलो करिए अगर करना है। मैं अभी कुछ लोग कमेंट्स कर रहे हैं कि उनके बारे में बोलिए। राम मंदिर का फैसला कोर्ट के अधीन है, लेकिन माननीय कोर्ट बहुत जल्दी हिंदुओं के हक में फैसला देने वाली है। और एक ने क्वेश्चन किया, मैं आंसर दे दूं कालवी साहब और सुखदेव जी के बारे में। सुखदेव हमारे भाई हैं, उनको हम भाई साहब बोलते हैं, लेकिन अगर कालवी साहब की मैं इज्जत करने लगी हूँ, करती हूँ, तो इसमें बुराई क्या है? जिन लोगों को आज मिर्ची लगी है कालवी साहब के नाम से, वो घर में जाके अपना इलाज लें। और दूसरा, वाहियात की बदनामी से मैं डरती डरती नहीं हूँ। तीसरा, ये जनानियों की तरह चुगली करना बंद कर दें, मर्दों वाली बात करें। मर्द कभी छोटी और घटिया हरकतें नहीं करते। खास तौर पर अगर तुम राजपूत हो तो राजपूत कभी औरतों जैसी बातें नहीं करते, क्षत्रियों की बातें किया करो कभी कभी। आज राजस्थान से बहुत सारे कॉल आए, कुछ ऐसे चमचे थे जो सिर्फ बेचारे दारू पी के बोलते रहते हैं, तो वो अच्छे से जानते हैं साध्वी देवा ठाकुर को कि जब हम बोलते हैं ना, फिर हम बोलते नहीं हैं, हम बात का हिसाब करते हैं और आमने सामने करते हैं। Pankaj Sharma ji, thank you so much, इस अमन शांति के संदेश के लिए आपका धन्यवाद। और मैंने जब से संघर्ष किया आज तक, ये बोल रहे कि आप जाट समाज की वकालत बहुत करती है, मैं क्यों ना करूं। 95% जाटों ने मुझे हमेशा समर्थन दिया और देवाजी धाम को बनाने में भी बहुत बड़ा एक धन का मुझे सहयोग हमेशा मिलता है। और दूसरी बात, मैं जिस खून से आती हूँ उस खून की बात करना मेरा फ़र्ज बनता है और मैं वो करूँगी। लेकिन जब मैं थर्ड पर्सन को कुछ नहीं कहती, अगर कोई मेरे मदर फादर के बारे में, मेरे इतिहास के बारे में, या हमारे जमीर के बारे में, या हमारे गरिमामयी माँ पद्मनी के विषय में, महाराणा प्रताप के बारे में, या हमें पर्टिकुलर रांगड़ कहेगा, तो कैसे मैं चुप बैठ सकती हूँ? हम आपस में हमारे मनमुटाव ज़रूर हो सकते हैं, हमारे जितने भी भाई लाइव देख रहे हैं वो जानते हैं, पर माँ तो हम सबकी एक है ना, ये बात भी तो याद रखनी चाहिए। और बड़ी शर्म की बात है, ओकेंद्र ने खिलाड़ियों के विषय में कहा तो बहुत दुख हुआ। गीता फोगाट हमारे देश की बेटी है, गर्व करना चाहिए हमें। गीता फोगाट जैसी लड़कियां पैदा करनी चाहिए हमें, बल्कि जो देश का, हम सब का नाम रोशन करे।
शब्द तो बहुत सारे हैं और आपका मैंने बहुत सारा समय भी ले लिया। आप सभी लोग विश्राम करें, पर फिर वही बात आती है, शब्दों को सुनकर इन पर बड़ा गहन चिंतन करिए। अभी एक गरीब लड़की की शादी करने जा रहे हैं हम लोग 1-2 दिन के अंदर। आप सभी लोग प्रार्थना करिए कि बहुत अच्छे से हो। और ये जो लोग इस तरह से कॉल करके वाहियात कचरा फैला रहे हैं ना, वो थोड़ा सा सतर्क हो जाएं। देश का कानून बहुत सख्त हो गया है, याद रखिएगा। एक एक फ़ोन कॉल सब ट्रेस होती हैं, इसलिए सोच समझ कर ऐसा करना चाहिए। आप 1500 लोग एक बार इसको देख रहे हैं, सभी शेयर ज़रूर कर देना। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। भगवान दास जी देवा ठाकुर जी, मैं बेंगलोर से हूँ, रोहतक हरियाणा के अंदर संत रामपाल जी महाराज के सानिध्य में रहता हूँ। बहुत अच्छा है। संत समागम हरि कृपा, संतों की सेवा करनी चाहिए। संत गरीब कोई भी मिले उसकी सेवा तो बहुत ज़रूरी है, यही इंसानियत कहती है। कहाँ जा रही हो मैडम? थोड़ी देर में हमने भी आपसे बात करनी है, बोलिए। जुबेर जबान को <laughs> एक मुझे बोला जुबान को what do mean. Love जिहाद, लव जिहाद आज देश में बहुत गहराई से फैल रहा है। इसके विषय में एक बड़े कदम हम लोगों को उठाने चाहिए। हमारे मंदिरों में आने वाले हिंदुओं को बहुत गहराई से बहुत सारी चीज़ें देखनी चाहिए। ठाकुर शिवम सोलंकी जी, जितेंद्र, अरे चिंता मत करो, हमारे मोदी जी बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं देश में और बहुत जल्द ये तमाम समस्याओं से निजात मिलने वाली है। इतने शब्दों के साथ जय हिंद, वंदे मातरम। शेयर करना आज बिल्कुल नहीं भूलेंगे, क्योंकि ये हमारे अमन शांति की बात है। जय हिंद।